आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोविड 19 का असर संभागीय परिवहन कार्यालय के राजस्व पर भी पड़ा है। पिछले वर्ष करीब नवासी करोड़ से अधिक का राजस्व मिला था, जबकि इस वर्ष अट्ठावन करोड़ के राजस्व की प्राप्ति हुई है। अधिकारियों का कहना है कि कोरोना वायरस के चलते दोपहिया वाहनों की खरीदारी कम होने के कारण इकतीस करोड़ का नुकसान हुआ है।
कोरोना संक्रमण का असर अन्य सरकारी कार्यालय प्रतिष्ठानों के साथ संभागीय परिवहन कार्यालय के राजस्व पर भी पड़ा है। एआरटीओ प्रशासन अनिल कुमार सिंह का कहना है कि पिछले वर्ष करीब नवासी करोड़ से अधिक का राजस्व मिला था, लेकिन इस साल एक अप्रैल से तीस नवंबर तक अट्ठावन करोड़ का राजस्व मिला। कोरोना संक्रमण के चलते इस वर्ष इकतीस करोड़ रुपए का विभाग को नुकसान हुआ है। एआरटीओ प्रशासन अनिल कुमार सिंह का कहना है कि कोरोना संक्रमण के चलते दोपहिया वाहनों की कम बिक्री हुई है, इसी वजह से विभाग को 31 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। प्राइवेट वाहन खरीदे जाने पर ही संभागीय परिवहन विभाग को राजस्व मिला है। कोविड 19 के चलते दोपहिया वाहनों की कम बिक्री हुई है।
ये सीधा सा कोविड नाइन्टीन का असर है। गाड़ियों की बिक्री कम हुई है। लॉकडाउन में गाड़ियों की बिक्री शून्य थी। सामान्य तौर पर पिछले वर्ष इन्हीं माहों में मतलब एक अप्रैल से लेके तीस नवंबर तक नवासी लाख रुपए, नवासी करोड़ रुपए राजस्व आया था इस मद में। इस वित्तीय वर्ष में अट्ठावन करोड़ रुपए इस मद में आए हैं, मतलब इकतीस करोड़ राजस्व की हानि हुई है। और आमतौर पर जैसा कि कैलकुलेशन मैंने देखा कि फोर व्हीलर में संख्यात्मक रूप से बहुत कोई भारी गिरावट नहीं है, लेकिन दोपहिया वाहनों में भारी गिरावट है। दोपहिया वाहनें हमको लगता है कि पिछले वित्तीय वर्ष की अपेक्षा 40 परसेंट रजिस्ट्रेशन में गिरावट है।
अधिकारियों का कहना है कि लॉकडाउन के बाद चार पहिया वाहनों की काफी बिक्री हुई है। चार पहिया वाहनों से भी विभाग को इतनी इनकम हुई है। लॉकडाउन के बाद खरीदे गए 50 प्रतिशत वाहनों से ही आय में कमी आई है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।